तो आइए हम सॉल्व करते हैं न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो कि बोर्ड एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, अक्सर पूछे जाते हैं परीक्षाओं में। Question number six, page number four six four six two. और हम जो इस क्वेश्चन सिक्स पर हैं, ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं 2019 की बोर्ड एग्ज़ाम में पूछा गया था, जब लास्ट टाइम बोर्ड एग्ज़ाम हुए थे कोरोना से पहले 2019 में, तब ये परीक्षा में पूछा जा चुका है। इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। इससे पहले मैं इस क्वेश्चन के टाइप को समझा दूँ कि हम किस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। हम करने वाले हैं संपूर्ण राशि एक साथ प्राप्त होना, मतलब अमाउंट रिसीव्ड इन लमसम। जब अमाउंट एक साथ जितने भी होते हैं वो एक साथ ही रिसीव हो जाते हैं, तब किस तरह से एंट्रीज की जाती है, अमाउंट किस तरह से लिखे जाते हैं, वो हम इसमें सीखेंगे। क्योंकि एक दूसरा सिचुएशन ये होता है कि अमाउंट जो है वो अलग-अलग किस्तों में मांगा जाता है। पहले एप्लीकेशन के पैसे लिए जाते हैं, फिर अलॉटमेंट के पैसे, फिर first call, second call, third call, इस तरह से अलग-अलग किस्तों में पैसे मांगे जा सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल हम कर रहे हैं जो कि परीक्षा में बहुत बार पूछा जाता है, और इस बार तो और भी चांसेस हैं क्योंकि इस बार बड़े क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएँगे, अधिकतम चार अंक के ही क्वेश्चन पूछे जाएँगे, जैसा कि ब्लूप्रिंट बोर्ड ने जारी किया हुआ है। तो इस क्वेश्चन को हम हल करते हैं। जर्नल एंट्रीज करने के लिए कहा गया है। एक बार मैं क्वेश्चन रीड कर देता हूँ आप लोगों के लिए। वाई लिमिटेड ने दस रुपये वाले पंद्रह हज़ार समता अंश जनता में निर्गमित किए, संपूर्ण राशि एक मुश्त प्राप्त हो गई। वाई लिमिटेड की पुस्तकों में जर्नल प्रविष्टियाँ कीजिए। Y Limited has issued 15,000 equity share of 10 rupees each to the public. All amount is received in lump sum. Pass the necessary journal entries. मतलब हमें कह रहा है कि टोटल पंद्रह हज़ार अंश हैं, एक अंश की कीमत दस रुपये है, जिसे जनता के बीच बेचे गए हैं और पूरा पैसा जनता ने एक साथ ही दे दिया है, किस्तों में पेमेंट नहीं हुआ है। होता है ना, जैसे कि हम कोई चीज़ खरीदते हैं, मतलब हम बाइक खरीद रहे हैं या कार खरीद रहे हैं, तो हम एक साथ पूरे पैसे दे के भी खरीद सकते हैं और अलग-अलग किस्तों में भी खरीद सकते हैं। तो ये ऑप्शन शेयर्स के भी साथ होता है। यहाँ हमें जो शेयर बताए गए हैं वो बताया गया है कि उस किस्तों में नहीं लिया गया, वो एक साथ पूरे पैसे देकर पूरे पेमेंट एक साथ करके लिया गया है। दूसरी खास बात इस प्रश्न में ये है कि इसमें किसी भी किस्त का नाम नहीं लिया गया है कि ये पैसे एप्लीकेशन पर रिसीव हुए हैं या ये अलॉटमेंट पर रिसीव हुए हैं, ये नहीं बताया गया। क्या होता है, कंपनियों में पहले से ही डिफाइन होता है, पहले से ही निश्चित होता है कि कौन से अंशों पर एक साथ पैसे लेने हैं और कौन से अंशों को अलग-अलग किस्तों में। तो कभी-कभी यदि कोई डिसाइडेड है कि ये किस्तों में अंश दिए जाएँगे, लेकिन कोई अंशधारी चाहता है कि नहीं मैं पूरे पैसे एक साथ ही दे दूंगा, तो वो एप्लीकेशन के साथ साथ ही पूरे पैसे दे देता है।
तब अलग सिचुएशन होती है, अलग तरह से हम उस क्वेश्चन को ट्रीट करते हैं। लेकिन जब ये स्थिति हो कि किसी भी किस्त का नाम नहीं दिया गया, वो पहले से ही डिफाइंड था कि ये अंश एक साथ ही बेचे जाएंगे, इसे किस्त पर नहीं बेचा जाएगा, तब हम किस तरह से हल करते हैं वो हम सीखेंगे question no. 6 में। तो इसके लिए आप लोग जर्नल पहले सीखे हुए होंगे, जर्नल के फॉर्मेट या प्रोफार्मा आपको पता होगा, फिर भी मैं आपको एक बार बता दूं, आप देख पाएंगे हमारे पास है जर्नल का बना हुआ एक प्रोफार्मा जिसमें हम अभी एंट्रीज़ करेंगे। इससे पहले मैं आपको याद दिला देता हूं कि जर्नल एंट्रीज़ तीन टाइप्स के जो हमने खाते पड़े हुए हैं इलेवेंथ में, उसके आधार पर किया जाता है, उसके बेसिस पर किया जाता है। हमने पढ़ा हुआ है व्यक्तिगत खाता, वस्तुगत खाता और नाम मात्र का खाता, इंग्लिश में पर्सनल account, रियल account और नॉमिनल account. इनके जो डेबिट क्रेडिट के नियम पड़े हैं उन नियमों के आधार पर ही ये एंट्रीज भी होती हैं, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क आएगा वहाँ से, तो हम उसको समझ लेंगे और आपको धीरे-धीरे याद होता चलेगा। तो सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे आपके question no. 6 में आपने बुक में निकाल लिया होगा, यदि आपके पास शिवलाल की बुक है और उस न्यू बुक है तो चार सौ बासठ के पेज नंबर 6 पर आपको ये क्वेश्चन आसानी से मिल जाएगा। वाई लिमिटेड की पुस्तकों में हमें करना है, तो आप ध्यान रखें फॉर्मेट में सबसे पहले आपको जर्नल एंट्रीज ऊपर लिखना होता है और फिर लिखना होता है कि ये किसके लिए बना रहे हैं आप, आप किसकी तरफ से ये एंट्री कर रहे हैं। तो in the books of Y limited, मतलब हम वाई के लिए ये एंट्रीज कर रहे हैं। Date, particular, L F, amount debit और अमाउंट क्रेडिट, ये हमारे कॉलम्स होते हैं जर्नल के, जैसा कि आपको पहले से पता होगा। आमतौर पर जब हम शेयर से संबंधित एंट्रीज करते हैं, पेपर में हमें जब आता है तो डेट दिया नहीं होता, तो हम डेट वाली कॉलम को बनाएंगे ज़रूर हर बार, लेकिन उसमें डेट ना लिखकर हम सीरियल नंबर लिखेंगे। अक्सर आपके साथ ये होगा कि आपके बुक में या क्वेश्चन पेपर में डेट नहीं दिया हुआ होगा, तो आप डेट कॉलम में डालेंगे सीरियल नंबर। जैसे कि हम सीरियल नंबर 1 डाल रहे हैं, हम पहली एंट्री करने जा रहे हैं इसलिए हमने सीरियल नंबर 1 डाल दिया। जब एक्चुअल कंपनी की बात करते हैं तो वहाँ एक डेट होता है कि किस डेट पर इशू किया गया शेयर को, वो डेट यहाँ लिखा जाता है। लेकिन हम एक एक्चुअल कंपनी के लिए काम नहीं कर रहे हैं तो यहाँ डेट नहीं होता, हम सीरियल नंबर डाल रहे हैं। और जैसा कि हमें प्रश्न में बोला गया है, आपको एक बार फिर से प्रश्न दिखा दूं कि दस रुपये वाला पंद्रह हज़ार अंश था और सारा पैसा एक मुश्त मतलब लमसम रिसीव हो गया है। तब सबसे पहले बैंक वाली एंट्री आती है, मतलब बैंक में सबसे पहले पैसा जो एप्लीकेशन का पैसा होता है वो भी बैंक में ही आता है, और यहाँ तो पूरे पैसे एक साथ दिए गए हैं तो ये भी बैंक में ही आएगा। और जर्नल का रूल कहता है कि बैंक जो है, बैंक एक पर्सनल account है, तो पर्सनल account का नियम कहता है कि पाने वाले को डेबिट किया जाए, डेबिट द रिसीवर, ये नियम हमने पढ़ा हुआ है। तो पैसे तो बैंक ही रिसीव कर रहा है, ये आसानी से कोई समझ सकता है कि आप, क्योंकि अंशों के पैसे, शेयर के पैसे एक साथ पेड किए गए हैं, पे किए गए हैं, तो रिसीवर कौन है, पैसा किसे मिल रहा है, बैंक को मिल रहा है, तो उसे डेबिट करना चाहिए। आप ये याद भी रख सकते हैं और समझ कर भी रख सकते हैं कि बैंक account को हमें करना होगा डेबिट। क्यों कर रहे हैं हम इसे डेबिट? क्योंकि बैंक रिसीवर है, इसे अमाउंट रिसीव हुआ। कितना अमाउंट रिसीव हुआ तो इसे हम कोष्टक में यहाँ पर दर्शाया जाता है, हम हर बार दर्शाएंगे, आपको दर्शाना होगा, शो करना होगा। तो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि पंद्रह हज़ार शेयर्स हैं, पंद्रह हज़ार आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन में लिखा हुआ है फिफ्टीन थाउजेंड, और एक अंश की कीमत दस हज़ार रुपये, दस रुपये है और पूरा अमाउंट रिसीव हुआ है। तो हम यही करने वाले हैं, हम इस तरह से करेंगे, हम पंद्रह हज़ार यहाँ लिखेंगे, इसमें इंटू कर देंगे, गुना कर देंगे दस रुपये से, और इसे शो करना है यहाँ पर। आपको गुना करके यहाँ नहीं लिखना होता, ये अमाउंट आप डेबिट कॉलम में लिखेंगे, क्योंकि ये डेबिट हुआ है इसलिए डेबिट कॉलम में अमाउंट को लिखा जाएगा। तो ये हो जाएगा डेढ़ लाख रुपए। कॉमा का विशेष ध्यान रखें, संख्याओं को लिखते वक्त आप कॉमा का भी प्रयोग करें सही जगह पर, आप कॉमा का नियम सीख सकते हैं। डेढ़ लाख रुपए हमने लिख दिया अमाउंट यहाँ पर डेबिट हुआ। और क्रेडिट क्या होता है? डेबिट तो आप आसानी से समझ गए होंगे क्योंकि बैंक पैसा रिसीव कर रहा है इसलिए बैंक को डेबिट किया गया। यहाँ हमने शो किया कि पंद्रह हज़ार अंश हैं और दस रुपये एक अंश की कीमत है, इसे हमने इंटू करके डेढ़ लाख रुपए डेबिट में लिख दिया। अब चलते हैं क्रेडिट की ओर, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं हर डेबिट के साथ एक क्रेडिट ज़रूर होता है। तो क्रेडिट क्या होगा? तो क्रेडिट होता है जिस किस्त का पैसा आपको मिला है, अगर किस्त वाइज दिया हो तो वो किस्त डेबिट होता, क्रेडिट होता है। अदरवाइज़ यदि पैसे एक साथ रिसीव हुए हैं, क्योंकि यहाँ किस्त है ही नहीं, कहीं किस्त का नाम लिखा ही नहीं है इस क्वेश्चन में, तो हम किस्त को क्रेडिट नहीं कर सकते। जैसे कि एप्लीकेशन, अलॉटमेंट, इन्हें क्रेडिट नहीं कर सकते। हमें क्रेडिट क्या करना होगा? हमें क्रेडिट करना होगा, आप एक बार क्वेश्चन में देख लेंगे कि किस प्रकार के अंश दिए गए हैं हमारे पास। तो हम देख रहे हैं समता अंश, मतलब इंग्लिश में होता है इक्विटी शेयर्स। तो हमें जहाँ भी हम शेयर लिखेंगे उसके साथ इक्विटी लिखना ज़रूरी है। तो हम क्रेडिट करेंगे to equity share holders account.
इक्विटी शेयर होल्डर्स account, इसे हम क्रेडिट करेंगे। आप याद रख लें कि जब भी एक मुश्त एक साथ पैसा रिसीव हुआ हो, पैसे एक साथ दिए गए हों, अलग-अलग किस्तों में एप्लीकेशन, अलॉटमेंट या कॉल के द्वारा नहीं दिया गया हो, तो आपको हमेशा इक्विटी शेयर होल्डर्स account को ही क्रेडिट करना होता है। बशर्ते सिचुएशन ये होनी चाहिए कि किसी भी किस्त का नाम प्रश्न में नहीं दिया गया और पैसे एक साथ रिसीव हुए हैं। तो पहला एंट्री आ जाता है bank account debit to equity share holders account, और इसमें भी आपको इंटू करके दिखाना होगा और वो उतना ही रहेगा पंद्रह हज़ार, उसमें हम करेंगे दस से गुना दस से इंटू, और ये अमाउंट क्योंकि इसे हमने क्रेडिट किया हुआ है तो ये अमाउंट आएगा क्रेडिट में। यहाँ आप डेबिट में डैश डाल दें, यहाँ डैश डाल दें और यहाँ सेम अमाउंट आएगा। जैसा हम जानते हैं डेबिट और क्रेडिट का अमाउंट हमेशा इक्वल होना चाहिए हर एंट्री में, तो यहाँ पर डेढ़ लाख रुपए आ जाएगा। एंट्री हमने कर लिया, अब हमें लिखना होगा इसका नरेशन। तो नरेशन आपको रटने की ज़रूरत नहीं है, नरेशन बहुत आसान होगा अगर आपको थोड़ी बहुत इंग्लिश आती है, और अगर आपको इंग्लिश में दिक्कत होती है तो आप नरेशंस को याद भी कर सकते हैं, क्योंकि तीन चार टाइप के ही नरेशन आपको यूज़ करने होंगे इन सवालों में। तो दो में से एक तरीका आप अपनाएं, या तो आपको इंग्लिश आती है तो आप समझ लें और उसे ट्रांसलेट करके लिखते चलें, या आप रट लें, याद कर लें नरेशंस किस सिचुएशन में क्या आता है। तो फ़िलहाल मैं आपको बताऊं यहाँ क्या हुआ है। यहाँ बैंक में शेयर की जो मनी है, अंश का जो पैसा है, वो एक साथ रिसीव हुआ है, जिसे लमसम कहा जाता है। तो हम लिखेंगे बीइंग, जो कि हमेशा लिखा जाता है स्टार्टिंग में, एक नरेशन के स्टार्टिंग में बीइंग होना ही चाहिए, ये तो आपको हर बार लिखना है चाहे एंट्री कोई भी हो। और उसके बाद आपको लिखना है being share money received in lump sum. ये आप शॉर्ट में मैंने आपको नरेशन बताया कि जो हुआ है आपने बस उसे इंग्लिश में लिख दिया। Being share money received, receive मतलब मिला, प्राप्त हुआ, इन लमसम मतलब एक मुश्त, एक साथ शेयर का पैसा रिसीव हुआ। हमने इस नरेशन में अंशों के नंबर्स को, शेयर के नंबर्स को मेंशन नहीं किया, शेयर के अमाउंट को मेंशन नहीं किया, क्योंकि हम यहाँ शो कर चुके हैं इसलिए हमने नहीं किया। कई बुक्स में या फिर कई टीचर्स आपको यहाँ इसमें भी लिखने की सलाह देंगे, लेकिन हमें ज़रूरत नहीं है। अगर हमने यहाँ शो कर दिया है अंशों का नंबर और अमाउंट, तो हमें यहाँ नरेशन में लिखना ज़रूरी नहीं है। अगर लिखना चाहें तो आप लिख भी सकते हैं, लेकिन उससे नरेशन थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो हमें इसे लिखना ज़रूरी नहीं है। ये जब एक एंट्री हम कंप्लीट कर लेते हैं तो जैसा आप पहले भी करते होंगे, हमें यहाँ पार्टिकुलर्स में सिर्फ नरेशन के नीचे एक सिंगल लाइन से इसे बंद करना होता है, बाकी हिस्सा खुला रहेगा। एक बार मैं फिर से आपको बता दूं ये किस चीज़ का एंट्री है। जब पैसा एक साथ एक मुश्त रिसीव हुआ हो तो हमने एंट्री किया, क्योंकि बैंक को पैसा मिला है, पाने वाले को हमने डेबिट कर दिया, बैंक अकाउंट डेबिट। कितने अंश थे, शेयर कितने थे, पंद्रह हज़ार। एक शेयर कितने का था, दस रुपये का, तो हमने कितने अमाउंट रिसीव किया, डेढ़ लाख रुपए, एक लाख पचास हज़ार रुपये, उसे हमने डेबिट कॉलम में लिख दिया। क्रेडिट क्या होगा, to equity share holders account. ये आपको याद भी रख सकते हैं या फिर आप रूल वाइज भी देख सकते हैं कि पाने वाले व्यक्ति को हमने डेबिट किया तो देने वाले व्यक्ति को हमें क्रेडिट करना चाहिए। तो equity share holder, share holder कौन होते हैं, हिंदी में कहते हैं इसे अंशधारी, समता अंशधारी। तो ये देने वाले लोग हैं, इन्होंने ये पैसा बैंक में दिया या बैंक को दिया, तो इसलिए देने वाले को क्रेडिट। रूल ये है, अगर आपको जर्नल का नियम मालूम है तो पाने वाले को डेबिट, देने वाले को क्रेडिट। बहुत सिंपली आप याद कर पाएंगे, कभी भी नहीं भूल सकते। आप सीधा सिंपली सोचिए कि किसने दिया है ये पैसा, तो आपका जवाब होगा कि शेयर होल्डर्स ने दिया है, अंशधारियों ने दिया है, जिन्होंने अंश खरीदा है उन्होंने दिया है, तो उनके नाम को हमने कर दिया क्रेडिट। या आप रट कर रखिए कि जब भी एक मुश्त पैसा मिलेगा तो पहला एंट्री होगा bank account debit to equity share holders account. ये आप याद भी कर सकते हैं क्योंकि हमें इस प्रश्न में कोई किस्त का नाम नहीं दिया। सेकेंड एंट्री, क्योंकि हमेशा जोड़े में एंट्री कर किया जाता है जब हम शेयर से संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करते हैं, तो हम सेकेंड एंट्री क्या करेंगे, हम सेकेंड एंट्री आपको मैं पहले शॉर्टकट तरीके से बताता हूँ कि जो अकाउंट आपने क्रेडिट किया हुआ है, यहाँ पर आप देख रहे हैं हमने to equity share holders account को किया है क्रेडिट, इसे आप उल्टा कर दीजिए, ये क्रेडिट हुआ है तो इसे डेबिट कर दीजिए, हम कर देंगे इसे debit, equity share holders account debit. क्या किया हमने, जो फर्स्ट एंट्री में क्रेडिट हुआ है जो अकाउंट, उस अकाउंट को सेकेंड एंट्री में हम उल्टा मतलब क्रेडिट से डेबिट में ले आ रहे हैं, इसे डेबिट कर दिया। ये हालांकि ये है तो एक ही इसी एंट्री का हिस्सा, लेकिन फिर भी हम यहाँ पर भी इंटू करके दिखाएंगे कि पंद्रह हज़ार अंश थे, दस रुपये उनकी कीमत थी, और क्रेडिट क्या हो जाएगा। तो आप याद रखेंगे कि जब भी सेकेंड एंट्री की जाती है, पैसा ट्रांसफ़र किया जाता है, तो वो share capital अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाता है। क्योंकि यहाँ इक्विटी शेयर है तो हमें इक्विटी साथ में लिखना होगा, तो इक्विटी share capital अकाउंट में ये मनी ट्रांसफ़र हो जाएगा।
Equity share capital account, to equity share capital account, इसे हमने कर दिया क्रेडिट और पंद्रह हज़ार अंश थे, दस रुपये उनकी कीमत थी। क्या एंट्री थी मैं आपको फिर से रिपीट कर दूं। जो हमने जिस account को क्रेडिट किया था फर्स्ट एंट्री में, सेम उसी account को उठाया और यहाँ हमने कर दिया उसे डेबिट। उल्टा करना है आपको, याद रखना है। और साथ में क्योंकि अब इस शेयर होल्डर्स ने जो पैसा दिया था उस पैसे को हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं इक्विटी share capital account में। ये हर बार किया जाता है, आप याद रखेंगे share capital में ही अमाउंट्स को ट्रांसफ़र किया जाता है, एट दी एंड इसी खाते में पैसे चले जाते हैं। तो क्योंकि ये प्रश्न हमारा इक्विटी शेयर्स के बारे में है इसलिए हमने इक्विटी share capital लिखा है। नरेशन क्या हो जाएगा, क्या किया है हमने, जो मनी लमसम में रिसीव हुआ था उस मनी को हमने यहाँ किया है ट्रांसफ़र, किस account में, इक्विटी share capital में। अगर आप समझदारी से काम लें तो एंट्री से ही नरेशन बन जाता है। थोड़ा सा आपका इंग्लिश अच्छा हो, एंट्री आपने किया हुआ है तो एंट्री से ही नरेशन बन जाता है, इसे याद करने की, की मेहनत नहीं करनी होती। तो हम क्या करेंगे, बीइंग सबसे पहले लिखेंगे जैसा कि हमेशा लिखा जाता है, और फिर क्या किया गया है, शेयर का जो पैसा है, मतलब हम लिखेंगे share money, being share money क्या किया गया है, ट्रांसफ़र किया गया है। हम सेकेंड फॉर्म में लिखेंगे ट्रांसफर्ड, आप एक बार याद कर लेंगे तो आपको हमेशा याद रहेगा। Being share money transferred to, कहाँ ट्रांसफ़र किया गया है, इक्विटी share capital account में। ये जो शेयर का पैसा था इसको share capital account में ट्रांसफ़र किया, तो जहाँ किया वही नाम लिख दिया हमने, टू share capital account. ये आपने नरेशन लिख दिया। आप चाहे तो ये पूरा लिख सकते थे कि इक्विटी share capital account में ट्रांसफ़र किया, being share money transfer to share capital account या equity share capital account. Main account होता है share capital account, ये तो आपका चेंज होता रहेगा क्वेश्चन वाइज, ये हम हर क्वेश्चन में नहीं रहता, लेकिन ये हर क्वेश्चन में रहता है। तो पहली एंट्री में हमने पैसा बैंक में रिसीव किया था, किस चीज़ किसने दिया था ये पैसा, शेयर होल्डर्स ने दिया था, क्रेडिट कर दिया। हमने फिर ये पैसे ट्रांसफ़र किए, तो क्या किया हमने, इक्विटी शेयर होल्डर account को डेबिट कर दिया जो कि यहाँ क्रेडिट हुआ था, और पैसे ट्रांसफ़र कर दिए इक्विटी share capital account में। अमाउंट हम एक बार फिर लिख लेते हैं, डेबिट का अमाउंट हो जाएगा डेढ़ लाख रुपए, मतलब एक लाख पचास हज़ार, एक लाख पचास हज़ार रुपये, यहाँ आप डैश डाल दें, और क्रेडिट का अमाउंट भी हो जाएगा डेढ़ लाख रुपए। अमाउंट हम लिख चुके हैं तो दोनों का हम अब टोटल कर लेंगे। टोटल आप कहाँ करें, जहाँ एंट्री समाप्त हुई हो, ख़त्म हुई हो, वहाँ आप एंट्री करें। और आप जानते होंगे कि टोटल के नीचे डबल लाइनिंग करना ज़रूरी होता है। तो अब ये प्रारूप था, इसे हमने थोड़ा सा और बड़ा कर लिया ताकि वो ऑकवर्ड ना दिखाई दे। अब इसे हम जोड़ लेते हैं तो आप आसानी से इसे जोड़ पा रहे होंगे कि ये डेढ़ और डेढ़ लाख तीन लाख हो जाएगा। ये तीन लाख अमाउंट हमारा इस क्वेश्चन का टोटल हो गया। और लास्ट में हम पूरे account को इस तरह से बंद कर देते हैं। अगर आपका बेसिक क्लियर है तो ये इन बारीकियों से आप पहले से ही अवगत होंगे, पहले से ही आपको ये बारीकियां पता होंगी। यहाँ हम लिख देते हैं टोटल, और ये एंट्री कंप्लीट हुई थी, इस एंट्री को हम क्लोज कर देंगे नरेशन में। तो इस तरह से अब आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि मैंने ये एंट्री कंप्लीट कर ली है। ये है जर्नल एंट्री जो है in the books of Y limited. ये है question no. 6, और अगर आप शिवलाल की बुक में हैं तो पेज है 462। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जिससे आप आसानी से अपनी कॉपी में इसे बाद में आराम से कर पाएंगे। और अगर इस क्वेश्चन को समझने में कोई दिक्कत आ रही हो, इसमें किसी एंट्री को समझने में दिक्कत हो, तो आप मैसेज कर सकते हैं, मुझे बता सकते हैं कि कहाँ आपको दिक्कत हुई, मैं उसे और एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। और अगर आपको ये समझ में आता है तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आप वेट करिए। Next video next important question के साथ जल्द ही हम मिलेंगे, और वो मैं इसी के, इसी क्वेश्चन के दूसरे टाइप को लेकर आऊँगा जिसमें एप्लीकेशन पर पैसा एक साथ रिसीव हुआ हो। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये प्रश्न 2019 में आ चुका है, तो ये इम्पोर्टेंट प्रश्न था, इसे आप रिवाइज़ करें।